हेलो स्टूडेंट, तो आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं image formed by concave mirror, convex mirror and magnification of mirror as well as previous year में आईटीएस में पूछे गए क्वेश्चंस को भी हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट, बट स्टूडेंट हम लोग टेंथ स्टैंडर्ड में भी ये टॉपिक ऑलरेडी पढ़े हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट हम लोग उसको रिविजन करेंगे। ठीक है, तो हम लोग टेंथ स्टैंडर्ड में क्या पढ़े थे कि जो concave मिरर होता है उसका हम लोग कितने इमेज का फॉर्मेशन कर सकते हैं स्टूडेंट, छः केसेस हम लोग देखते हैं और कन्वेक्स में दो केस देखते थे। ठीक है स्टूडेंट, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यानी इमेज नंबर वन, मान लेते स्टूडेंट फर्स्ट वाला जो केस है इसमें हम लोग क्या लेते हैं, जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट कहाँ पे प्लेस्ड होता है, इन्फिनिटी पे। क्लियर स्टूडेंट, तो जब अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे होगा तो इमेज का फॉर्मेशन कहाँ पे होगा, उसका नेचर कैसा होगा। ठीक है, तो इन्फिनिटी पे है, it means सारे रेस को हम लोग कैसा कंसिडर करते हैं, पैरेलल, है ना। तो जो रूल पढ़े थे कि जो rays parallel to principal axis होता है वो कहाँ से पास होता है स्टूडेंट, हमेशा फोकस से। ठीक है, तो बहुत सारी रेस क्या हो रही हैं, पैरेलल आ रही हैं और आफ्टर रिफ्लेक्शन वो कहाँ से पास हो गए स्टूडेंट, फोकस से। ठीक है, तो ये सारी रेस कहाँ पे आके मीट कर रही हैं, फोकस पे, यानी जो हमारा इमेज होगा वो इमेज कहाँ पे बनेगा, फोकस पे बनेगा। क्लियर स्टूडेंट, अब देखिए नेचर, नेचर कैसा होगा इसका, तो नेचर जो होगा स्टूडेंट वो नेचर क्या होगा, रियल होगा, मिरर के आगे ही बन रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जो नेचर होगा वो क्या होगा, रियल एंड इन्वर्टेड। ठीक है, क्लियर स्टूडेंट। साइज, अगर हम लोग साइज का बात करें तो साइज क्या होगा, बहुत छोटा, है ना। ऑब्जेक्ट के कंपेयर में जो इमेज का साइज होता है वो बहुत छोटा, यानी हम बोल सकते हैं उसको वेरी डिमिनिश्ड। ठीक है, चलिए सेकंड फिगर देखते हैं, फिगर नंबर टू। तो फिगर नंबर टू में जो हमारा ऑब्जेक्ट है स्टूडेंट, ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखते हैं, beyond F, beyond sorry beyond C. ठीक है, मतलब हम लोग इन्फिनिटी और सी के बीच में कहीं ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं तो पहला रेस क्या होगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, है ना। और जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस कहाँ से पास होगा स्टूडेंट, फोकस से। ठीक है, अब दूसरा जो होता है वो कहाँ से पास कराते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर से। तो जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाता है आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा स्टूडेंट, सेम पाथ पे रिफ्लेक्ट कर जाएगा। तो उसका इमेज कहाँ पे मिल रहा है, तो यहाँ पे दोनों रेज एक दूसरे से कट कर रही हैं, तो ये हमारा क्या बन गया स्टूडेंट, इमेज, है ना। तो इमेज जो है वो कहाँ पे बन रहा है, between, between C and F. ठीक है, centre of curvature and focus के बीच में, है ना। नेचर कैसा होगा स्टूडेंट, तो नेचर देखिए, नेचर कैसा है, तो रियल, ठीक है, and inverted, real and inverted. ठीक है, अगर साइज का बात करें तो डिमिनिश, वेरी डिमिनिश्ड तो नहीं बोल सकते हैं, तो हम इसको क्या बोलेंगे, डिमिनिश्ड, ठीक है, चलिए नेक्स्ट थर्ड फिगर की ओर बढ़ते हैं। थर्ड फिगर, इस पे जो हम लोग ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं स्टूडेंट, कहाँ पे प्लेस करते हैं? एट सी पे, है ना, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे तो first rays parallel to principal axis, after reflection कहाँ से क्रॉस करेगा? फोकस से, है ना, ठीक है स्टूडेंट। और दूसरी जो रेज है जो कहाँ से पास करेगी? फोकस से। तो फोकस से जो रेज पास करती है हम लोग को पता है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस हो जाती हैं, ठीक है स्टूडेंट, कुछ इस तरीके से जाएंगे। तो इसका इमेज कहाँ पे बनता है? ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये हमारा क्या बन गया उसका इमेज। तो इमेज कहाँ पे बनता है स्टूडेंट? एट सी पे बनता है, यानी ऑब्जेक्ट कहाँ पे? एट सी, तो इसका जो इमेज बनेगा वो इमेज भी कहाँ पे बनेगा? एट सी पे बनेगा, है ना। नेचर कैसा होगा? तो नेचर जो होगा अगेन रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। और साइज, अगर हम साइज का बात करें तो साइज क्या होगा? सेम साइज का होगा, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट उतना ही बड़ा क्या होगा? इमेज होगा, है ना। चलिए फोर्थ नंबर केस देखते हैं। Case number four, case number four में हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखते हैं student? Between C and F, है ना। ऑब्जेक्ट कहाँ पे होगा? बिटवीन सी एंड एफ, ठीक है। तो बिटवीन सी एंड एफ रखेंगे। Now first rays parallel to principal axis, after reflection कहाँ से क्रॉस करेगा? फोकस से। और जो सेकंड रेस होगा स्टूडेंट वो कहाँ से होगा? फोकस से। तो जो फोकस से जो रेस जाएगी वो टकराने के बाद क्या हो जाएगी? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, है ना। तो वो इधर कहीं पे बनेगी, ठीक है स्टूडेंट। यानी इमेज जो होगा वो क्या होगा? बियॉन्ड सी। साइज देखिए, साइज कैसा होगा? मैग्नीफाइड, ठीक है। और नेचर जो होगा स्टूडेंट वो नेचर क्या होगा? रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है, real and inverted. Clear student. Next हम लोग देखते हैं फिफ्थ नंबर। इसमें ऑब्जेक्ट को कहाँ पे प्लेस करते हैं? फोकस पे, यानी ऑब्जेक्ट जो है हमारा स्टूडेंट कहाँ पे है? एट फोकस। तो first rays parallel to principal axis, after reflection focus से पास होगा। और सेकंड जो रेस होगा स्टूडेंट वो कहाँ से? सेंटर ऑफ कर्वेचर से। तो टकराने के बाद वो सेम वापस रिट्रेस हो जाएगी सेम पाथ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो इमेज होगा वो कहाँ पे जाके बनेगा? कहीं दूर जाके बनेगा इधर, ठीक है, बियॉन्ड सी, यानी हम बोल सकते हैं इसको इन्फिनिटी पे, ठीक है। अब साइज, साइज क्या होगा? हाईली मैग्नीफाइड, हाईली मैग्नीफाइड हो जाएगा। नेचर, नेचर क्या होगा स्टूडेंट? तो नेचर हमारा फिर से अगेन रियल एंड इन्वर्टेड ही मिलेगा, ठीक है।
नेक्स्ट सिक्स नंबर देखते हैं स्टूडेंट। सिक्स नंबर ये हमारा एफ, ये हमारा क्या हो गया student, C, centre of curvature, ठीक है। तो सिक्स नंबर में हम लोग जो ऑब्जेक्ट है उसको कहाँ पे प्लेस करते हैं, पी और एफ के बीच में, यहाँ पे कहीं पे प्लेस करते हैं। तो first is parallel to principal axis, और जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस वो कहाँ से क्रॉस करती है स्टूडेंट, फोकस से, है ना। और दूसरा जो होगा वो हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर से, ठीक है स्टूडेंट। रिट्रेस कर जाएगा ये पाथ सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो पास होती है, ठीक है। तो इसको हम लोग पीछे की तरफ कहीं क्या करते हैं, एक्सटेंड करते हैं, तो ये पीछे की तरफ कहीं ना कहीं जाके ये स्टूडेंट मीट करती है, यानी जो इमेज होता है वो हमारा कहीं बिहाइंड the mirror मिलता है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट हम लोग कहाँ पे रखें, between F and P, F and P. जो इमेज मिल रहा है वो कहाँ में मिल रहा है student, behind the mirror, mirror के पीछे, है ना। नेचर कैसा होगा, तो देखिए ऑब्जेक्ट भी ऊपर में ही है और ये जो हमारा इमेज बन रहा है वो भी प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही बन रहा है, है ना। तो ऐसे इमेज को क्या बोलते हैं, इरेक्ट। और जो इरेक्ट होगा, ठीक है, यानी हम इसको इरेक्ट एंड वर्चुअल। साइज की बात करते हैं तो साइज क्या होगा, हाईली मैग्नीफाइड। क्लियर स्टूडेंट। तो ये छह फिगर बनता है हमारा concave में, है ना। तो ये हम लोगों को पता होना चाहिए कि हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ पे प्लेस करें तो उसका इमेज कैसा होगा, है ना, इरेक्ट होगा, रियल होगा, वर्चुअल। तो ये सारी चीज़ हम लोग को पता होना चाहिए। यानी फाइव केसेस में, वन से लेके फाइव केसेस में जो भी इमेज बनता है वो हमारा रियल एंड इन्वर्टेड बनता है। और जो सिक्स केस होता है जिसमें हम ऑब्जेक्ट को पी और एफ के बीच में रखते हैं, तो इस केस में क्या होता है स्टूडेंट, जो भी हमारा इमेज बनेगा वो इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं image formed by convex mirror. तो image formed by convex mirror में क्या है स्टूडेंट कि हम इमेज को कहीं भी रखें, है ना, यानी इस मिरर के इन फ्रंट में हम कहीं पे भी अगर हम रखते हैं, है ना, तो जो भी हमको इमेज मिलेगा वो इमेज हमेशा कैसा मिलेगा स्टूडेंट, तो छोटा मिलता है, है ना। छोटा होने के साथ साथ वो हमारा वर्चुअल और इरेक्ट मिलता है। तो यहाँ पे जो भी इमेज मिलेगा वो हमेशा image is always virtual erect and क्या होगा स्टूडेंट, हमेशा छोटा होगा, डिमिनिश्ड, ठीक है। तो इस केस में हमेशा इमेज क्या होगा, ऑलवेज वर्चुअल होगा, इरेक्ट होगा और डिमिनिश्ड होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं magnification, ठीक है, कि what is magnification. फिर धीरे धीरे हम लोग क्वेश्चन को आगे की ओर लेंगे।
देखिए तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या, magnification, magnification, ठीक है। तो magnification का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, कि जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है उस ऑब्जेक्ट के कंपेयर में हमारा जो इमेज फॉर्म हो रहा है वो इमेज छोटा बन रहा है, बड़ा बन रहा है, है ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, magnification. यानी हमारा जो इमेज है वो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में कितना गुना बड़ा बन रहा है या फिर छोटा बन रहा है, ये हम कौन बताता है, magnification बताता है, ठीक है। यानी हम magnification को डिनोट करते हैं हम लोग एम से, तो ये हमारा क्या हो जाता है, height of, height of image upon height of object, ठीक है। यानी m equal to height of image को एच आई से डिनोट करते हैं और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट को एच नॉट से। तो ये हमारा हो गया magnification, ठीक है स्टूडेंट। बट magnification यहाँ पे हम लोग दो तरीके का magnification को पढ़ेंगे। फर्स्ट जो magnification होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स magnification, और जो सेकंड होगा स्टूडेंट लॉन्गिट्यूडनल magnification, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते हैं ट्रांसवर्स magnification कि ट्रांसवर्स magnification क्या होता है। तो ट्रांसवर्स magnification को देखेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो ट्रांसवर्स magnification का मतलब क्या है कि मान लीजिए हमारा ये मिरर है, हम्म, और ये हमारा एफ, ये हमारा क्या हो गया सी। अब ऑब्जेक्ट हम लोग क्या किए हैं, परपेंडि, ये जो अब ये हमारा किसका काम कर रहा है, ऑब्जेक्ट का। तो इसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो perpendicular to the principal axis है, है ना। तो अगर object perpendicular to the principal axis होगा तो उस सिचुएशन में जो magnification होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्स magnification, ठीक है। तो हम लोग पहले प्रूव करते हैं ट्रांसवर्स magnification को, निकालते हैं। चलिए, ये हमारा concave मिरर हो गया, ठीक है स्टूडेंट। ये हमारा क्या हो गया, एफ, और ये हमारा सी, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे कहीं ऑब्जेक्ट हम लोग प्लेस करते हैं और ये जो ऑब्जेक्ट है इसका हाइट हम लोग कितना मान ले रहे हैं, एच नॉट, ठीक है। तो यहाँ से दो रेज इसका इमेज चाहिए तो दो रेज हमको भेजना पड़ेगा। तो मान ले रहे फर्स्ट रेज कुछ इस तरीके से जाके फॉल कर रही है, तो आफ्टर रिफ्लेक्शन ये इस डायरेक्शन में चली जाएगी, ठीक है। ये जो होगा हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस, अगर हम इसको नॉर्म, ये हमारे लिए नॉर्मल का काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मान ले रहे ये हमारा एंगल आया थीटा, तो ये भी कितना हो जाएगा स्टूडेंट, थीटा हो जाएगा, ठीक। अभी जो दूसरी रेस है उसको कहाँ से भेज रहे हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, है ना। तो सेकेंड रेस को हम लोग सेंटर ऑफ कर्वेचर से भेज दिए कुछ इस तरीके से। तो ये आफ्टर टकराने के बाद फिर से रिफ्लेक्ट होके सेम, तो ये हमारा इमेज बनेगा यहाँ पे, है ना। ये हमारा हो गया आई, इसका नाम दे देते हैं कुछ ए बी, ये तो पी हो गया स्टूडेंट, है ना। इसका नाम दे दे रहे हैं सी, ठीक है। ये सी अलग है, ये सी अलग है, सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है।
देखिए तो अब फर्स्ट ट्रायंगल में बात करते हैं। In triangle A B P, A B P में, ठीक है। तो ट्रायंगल ए बी पी में अगर हम लोग देखें तो ट्रायंगल ए बी पी में टेन थीटा कितना हो जाएगा student, tan theta equal to theta ये तो perpendicular upon base, it means A B upon B P, ठीक है, A B upon B P. अब देखिए ए बी क्या है, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, तो H naught upon B P. Next आगे बढ़ते हैं, इन ट्रायंगल आई सी पी में, आई सी पी, तो यहाँ से भी टेन थीटा निकाल लेते हैं। टेन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर मतलब आई सी अपॉन बेस, यहाँ पे क्या हो गया C P equal to I C, ये हमारा हाइट ऑफ इमेज है एच आई, है ना, तो यहाँ पे रख दिया H I upon C P, ठीक है। अब टेन थीटा दोनों सेम हो जाएगा, तो H naught upon H naught upon B P equal to H I upon C P, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग निकाल लेते हैं student H I upon H naught, तो क्या हो जाएगा C P upon B P, ठीक है। अब देखिए सी पी, सी से पी तक ये हमारा ऑब्जेक्ट इमेज का डिस्टेंस है, यानी ये हमारा क्या हो गया स्टूडेंट भी, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सी पी के जगह क्या लिख देंगे भी, बट विथ साइन रखेंगे तो माइनस भी हो जाएगा अपॉन बी पी, बी से पी ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है ये यू, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को विथ साइन रखेंगे, पोल से मेजर करना है तो माइनस यू, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम एच आई का बात करें तो एच आई भी क्या होगा स्टूडेंट, नेगेटिव होगा, है ना, क्योंकि एच ओ हमारा क्या ऊपर है, प्लस पॉजिटिव है, तो एच आई क्या है नीचे है, तो एक प्लस एक माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे ये भी क्या लेना पड़ेगा माइनस, है ना, यानी minus H I upon H naught equal to ये कट जाएगा तो भी अपॉन you, ठीक है। ये माइनस इधर भेज देंगे तो माइनस अगर चला जाएगा तो H I upon H naught equal to minus V by U, है ना। अब ये जो H I upon H naught होता है इसी को हम क्या बोलते हैं magnification, यानी therefore M equal to H I upon H naught, therefore M equal to minus V by U, ठीक है स्टूडेंट। ये हमारा क्या निकल के आ गया लीनियर magnification, ठीक है। लेकिन इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो क्या हमारा साइन कन्वेंशन है ना, यानी साइन of M, magnification का साइन, ठीक है। देखिए सबसे पहला कि magnification m अगर पॉजिटिव है, magnification क्या आ रहा है, पॉजिटिव है, तो अगर magnification पॉजिटिव है इसका मतलब क्या है कि जैसे अभी हम लोग देख रहे हैं कि m equal to H I upon H naught, तो ये m positive कब आ सकता है, जब ये दोनों क्या होगा, पॉजिटिव होगा, है ना, यानी height of image upon height of object दोनों अगर पॉजिटिव है तभी m positive आएगा, अदरवाइज ये दोनों क्या है, नेगेटिव है, तब जाके क्या हो सकता है, m positive आ सकता है। तो अगर दोनों पॉजिटिव है मतलब दोनों सेम प्रिंसिपल एक्सिस के या तो दोनों ऊपर होगा या फिर दोनों नीचे होगा, ठीक है। तो ऐसे इमेज को हम लोग क्या बोलते हैं, इरेक्ट बोलते हैं। यानी अगर m positive है इसका मतलब है कि जो हम इमेज मिलने वाला है, है ना, इमेज कैसा होगा स्टूडेंट, इमेज is erect होगा, क्लियर है। और अगर magnification हमारा क्या आ जाए स्टूडेंट, नेगेटिव, तो अगर magnification नेगेटिव आ गया इसका मतलब एक ऑब्जेक्ट ऊपर है और इमेज नीचे है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में जो इमेज होगा वो इमेज क्या होगा, image is inverted, clear student. तो ये हमारा था ट्रांसवर्स magnification, है ना। अब हम लोग देखते हैं लॉन्गिट्यूडनल magnification, ठीक है, कि लॉन्गिट्यूडनल magnification क्या होता है। देखिए तो लॉन्गिट्यूडनल magnification, लॉन्गिट्यूडनल magnification, ठीक है स्टूडेंट। तो लॉन्गिट्यूडनल magnification का मतलब है स्टूडेंट, मान लीजिए ये हमारा concave मिरर है, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को हम लोग क्या किए यहाँ पे प्लेस्ड कर दिए, ठीक है। जैसे एक ऑब्जेक्ट ले रहे हैं, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ये पॉइंट ए और ये मान लिया पॉइंट बी, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट है, इसका लेंथ कितना मान ले रहे हैं, एल not, है ना। तो ये जो ऑब्जेक्ट है वो क्या देख रहे हैं कि इस प्रिंसिपल एक्सिस के अलोंग है। जैसे पहले वाला केस में ट्रांसवर्स में क्या था, ये परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस था, बट यहाँ पे ऑब्जेक्ट कैसा है, अलोंग दी प्रिंसिपल एक्सिस। तो ऐसे magnification को हम क्या बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल magnification, ठीक है। तो यहाँ पे जो लॉन्गिट्यूडनल magnification होता है इसका भी दो केसेस हमको दिखेगा, ठीक है। पहला केस में क्या हो सकता है स्टूडेंट, मान लीजिए कि केस नंबर वन, ठीक, केस नंबर वन में हम लोग क्या ले लेते हैं कि ऑब्जेक्ट is, जो लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट है वो लार्ज है, है ना। First length of object is large, यानी ऑब्जेक्ट हमारा बड़ा है। जब ऑब्जेक्ट हमारा थोड़ा बड़ा होगा तो उस सिचुएशन में क्या होगा, तो देखिए magnification हम कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट, मान ले रहे कि अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसका कहीं ना कहीं इमेज होगा, क्योंकि हमको पता है कि ए का डिस्टेंस, बी का डिस्टेंस, सारे पॉइंट्स का हम डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं, कहाँ से, फ्रॉम पोल से, ठीक है।
अगर फ्रॉम पोल से मेजर कर सकते हैं तो इस ए का कहीं ना कहीं इमेज बनेगा, ठीक। तो इमेज मान ले रहे हैं उसका जो इमेज है वो यहाँ पे फॉर्म हो रहा है, है ना, और उस इमेज का नाम रख दिया हम लोग ए डैश। तो इसी तरह से बी का भी इमेज बनेगा, तो बी का इमेज मान ले रहे हैं यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, बी। अब इसके बीच में जितने भी पॉइंट्स होंगे उन सब का इमेज इसके बीच में ही फॉर्म होगा, ठीक है। अब अगर हमको एल, एल नॉट यानी लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट पता है, लेंथ ऑफ इमेज चाहिए, तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। यहाँ से बी डैश का डिस्टेंस निकालेंगे, फिर यहाँ से ए डैश का डिस्टेंस, और उसमें माइनस कर देंगे तो हमको इमेज का लेंथ मिल जाएगा, है ना। तो मान ले रहे हैं इमेज का जो लेंथ है वो कितना एल आई है, ठीक। अब हमको ऑब्जेक्ट का भी लेंथ पता हो गया, इमेज का भी लेंथ पता हो गया, तो हम magnification क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, यानी एच आई अपॉन क्या हो जाएगा, एच नॉट, ठीक है। ये फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक, और अपना magnification यहाँ से क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट केस नंबर टू में क्या है कि मान लीजिए ऑब्जेक्ट का जो लेंथ है, है ना, यानी length of object is small, ठीक है, length of object is small. जब ऑब्जेक्ट का लेंथ क्या हो जाएगा, बहुत छोटा हो जाएगा, तो उस सिचुएशन में हम magnification कैसे निकालेंगे। तो देखिए मिरर का फॉर्मूला क्या है, one upon V plus one upon U equal to one upon F, ठीक है। हमको छोटे लेंथ ऑब्जेक्ट्स के लिए काम करना है तो इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो जब डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो क्या आ जाएगा, minus one upon V square d V upon d t minus one upon U square d U upon d t equal to, अब देखिए एफ, एफ जो है वो क्या फोकल लेंथ, तो मिरर का तो फोकल लेंथ चेंज होगा नहीं, तो यानी ये एफ क्या कांस्टेंट क्वांटिटी है, ठीक है। तो कांस्टेंट क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन कितना हो जाता है, जीरो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए माइनस ए को उठा के उधर ले जाते हैं तो minus one upon V square d V upon d t equal to one upon U square d U upon क्या हो जाएगा स्टैंड डी टी, ठीक है। तो d t d t cancel हो जाएगा, तो डी we upon इसको उठा के इधर ले आ रहे हैं, d U equal to V square upon U square, minus term को इधर भेज दे रहे हैं, ठीक है। तो d V upon d U equal to क्या हो गया, minus V square upon U square. अब ये जो डी वी है वो डी वी क्या है, change in distance, object distance है ना। ये जो भी है वो हमारा इमेज डिस्टेंस है, तो चेंज इन इमेज डिस्टेंस, और यू हमारा क्या ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, तो चेंज इन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ठीक है। तो यही हमारा क्या बन जाता है स्टूडेंट, magnification, ठीक है। तो ये हमारा क्या बन गया, M minus V square upon U square.
ये आ गया magnification, जब ऑब्जेक्ट हमारा क्या होगा, बहुत छोटा होगा, ठीक है। अगर बहुत ऑब्जेक्ट बड़ा है तो उस सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक का और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस निकालेंगे और ये माइनस कर देंगे तो ये लेंथ हमारा आ जाएगा। अब हम magnification का फॉर्मूला लगा देंगे m equal to H I upon H naught. But अगर ऑब्जेक्ट का लेंथ बहुत छोटा है, साइज बहुत छोटा है, तो उस सिचुएशन में magnification कितना हो जाएगा, m equal to minus B square upon. चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक concave mirror for face viewing has focal length of 0.4 metre, यानी concave मिरर में स्टूडेंट हम अपना फेस देखना चाह रहे हैं, उसका फोकल लेंथ कितना गिवन है, 0.4 मीटर गिवन है, है ना। The distance at which you hold the mirror from your face in order to see your image, यानी आप जो मिरर है और ऑब्जेक्ट उसके बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए, है ना, फेस को देखने के लिए। अपराइट, your image upright, देखिए यहाँ पे अपराइट है तो अपराइट का मतलब क्या होता है स्टूडेंट, इरेक्ट, ठीक है। अपराइट का मतलब क्या है, erect. With a magnification 5, यानी magnification आपको गिवन है, तो magnification देखिए यहाँ पे, यानी एक concave मिरर है हमारे पास, ठीक है, क्लियर स्टूडेंट, और इसका magnification गिवन है, magnification क्या है, 5 है। अब इरेक्ट है तो इरेक्ट है तो magnification क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, यानी plus five equal to formula क्या हो जाएगा student, minus V by U, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग भी निकाल सकते हैं, तो v equal to क्या हो जाएगा, माइनस फाइव यू हो जाएगा, क्लियर है। अब हमको u चाहिए, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस चाहिए, है ना, तो हम one upon v plus one upon u equal to one upon F हो जाएगा, क्लियर है। वन अपॉन we, we कितना है student, minus five U plus one upon U, as it is रहने देंगे, यहाँ पे कोई साइन नहीं पुट करेंगे क्योंकि ये हमको फाइंड करना है। तो u equal to one upon F, F given है स्टूडेंट 0.4 मीटर, है ना, F equal to 0.4 metre, but with sign put करेंगे इसको, ठीक है, तो माइनस जीरो पॉइंट फोर। अब यहाँ से फाइव यू एलसीएम ले लेते हैं, ठीक, तो यहाँ पे हो जाएगा minus one plus five equal to, यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो एक जीरो चला जाएगा, minus ten upon four, clear. तो यहाँ पे four upon five U equal to minus ten upon four, इसको पलट देंगे तो five U upon four equal to four upon ten, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो u equal to minus sixteen upon fifty, clear. तो u equal to निकल के आ जाएगा student minus zero point three two metre, ठीक है, ये हमारा वैल्यू आ जाएगा। यानी नेगेटिव साइन शोज कर रहा है कि जो भी हमारा ऑब्जेक्ट होगा वो मिरर के लेफ्ट साइड में होगा, है ना, मतलब ऑब्जेक्ट कहीं इधर प्लेस्ड होगा, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पे आंसर कितना है, zero point three two metre, यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पे।
देखिए इसमें ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट जेईई मेन 2020 का है, है ना। यहाँ पे पूरा गिवन है कि आपके पास एक होलो स्फेरिकल सेल है जिसमें ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है। ये हमारा क्या हो गया, रेडियस ऑफ कर्वेचर, यानी ये डिस्टेंस कितना स्टूडेंट आर है, है ना। ठीक है, ये हमारा पॉइंट हो गया सी। चलिए आगे देखते हैं। बोला spherical mirror is obtained as shown in the above figure. यहाँ पे एक स्फेरिकल मिरर आपको गिवन है। आगे बोल रहा है if an object is in front of the mirror, यानी जो ऑब्जेक्ट है स्टूडेंट यहाँ पे वो देख रहे हैं कि मिरर के इन फ्रंट में प्लेस्ड है। बोल रहा है what will be the nature, what will be the nature, nature find करना है and magnification of the image of the object, और उस ऑब्जेक्ट का magnification, इमेज का magnification क्या होगा, उसका नेचर क्या होगा, ये फाइंड करना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला चीज़ कि ये जो ऑब्जेक्ट है वो इन फ्रंट ऑफ मिरर है। अगर इन फ्रंट ऑफ मिरर है और सी से क्या है, बियॉन्ड है, है ना, तो डेफिनेटली जो इसका इमेज बनेगा स्टूडेंट वो कैसा बनेगा, रियल बनेगा एंड इन्वर्टेड बनेगा। ठीक है, अब रियल और इन्वर्टेड तो नेचर तो हमको पता चल गया। तो देखिए यहाँ पे इरेक्ट वर्चुअल ये तो होगा नहीं, इन्वर्टेड रियल ये लग रहा है, इरेक्ट वर्चुअल तो ये तो होगा नहीं, है ना। अब दो में बात करना है बी और डी में कि कौन सा करेक्ट होगा। इसमें भी inverted inverted real real, but यहाँ पे क्या स्टूडेंट मैग्नीफाइड, यहाँ पे क्या अनमैग्नीफाइड, है ना। तो मैग्नीफाइड का मतलब क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट है उसके कंपेयर में इमेज क्या होगा, बहुत बड़ा बनेगा। हम्म, लेकिन देखिए यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो सी से बियॉन्ड है, तो मैग्नीफाइड का बनता है जब हम ऑब्जेक्ट को सी और पी के बीच में रखते हैं, सी पे रखते हैं तो सेम साइज का बनता है, सी और एफ के बीच में रखेंगे तो मैग्नीफाइड होता चला जाता है। तो ये तो सी से पहले है, इसका मतलब जो इमेज होगा वो मैग्नीफाइड नहीं होगा, अनमैग्नीफाइड होगा। क्लियर है? तो यानी ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा है student, C number. Thanks for watching.